Lawofone चैप्टर सात और सवाल सात पॉइंट नौ। ये थोड़ा समझने की जरूरत है और थोड़ा सा लंबा है। यहाँ पर डॉन पूछता है कि जिम की तरफ से एक सवाल है और काउंसिल के बारे में जानना चाहता है कि उसके मेंबर्स कौन हैं और वो कैसे काम करता है। तो रा कहता है कि परिषद के ग्रह परिषद के सदस्य परिसंघ और आपके आंतरिक स्तरों के उन कंपन स्तरों के प्रतिनिधि हैं जो आपके तीसरे घनत्व के लिए जिम्मेदार हैं। तीसरे घनत्वता की दुनिया को संभालने की जिनको जिम्मेदारी दी हुई है। नाम जरूरी नहीं है क्योंकि नाम है नहीं। आपके मन, शरीर, आत्मा, मतलब आप लोग आ, नाम का अनुरोध करते हैं और इसलिए कई मामलों में कंपन ध्वनि परिसरों का उपयोग किया जाता है जो प्रत्येक इकाई की कंपन का विकृतियों के अनुरूप होता है। मतलब आप लोग जोर देते हैं इसलिए हम कभी नाम बता देते हैं, पर आमतौर पे नाम होते नहीं है। हालांकि नाम अवधारणा परिषद का हिस्सा नहीं है। यदि नामों का अनुरोध किया जाता है तो हम उन पर प्रयास करेंगे। हालांकि सभी ने नाम नहीं चुने हैं। संख्या की दृष्टि से परिषद जो निरंतर सत्र में बैठती है, यद्यपि इसकी संख्या भिन्न होती है, संतुलन के माध्यम से जो सदस्य घटित होते हैं, जिसे आप अनियमित रूप से कहेंगे, वो नौ है। मतलब कि कभी कम होते हैं, कभी ज्यादा होते हैं, कभी कोई उसमें होता है, कभी कोई होता है, क्योंकि आ, कोई उसमें से चला जाता है तो चौबीस और सभ्यताएं हैं उनमें से आके कोई बैठ जाता है। इस तरह से नौ तो वहां कम से कम होते ही हैं। वो सत्र परिषद है। इस परिषद का समर्थन करने के लिए, मतलब सेशन काउंसिल, इस परिषद का समर्थन करने के लिए चौबीस सभ्यताएं हैं जो अनुरोध के अनुसार अपनी सेवाएं प्रदान करती हैं। ये सेवाएं ईमानदारी से निगरानी रखती हैं और इन्हें संरक्षक कहा गया है। गार्डियन एंजल्स जिनको हम कहते हैं, हमारे गार्डियन एंजल्स कौन हैं? हर जितने इंसान हैं दुनिया में, हर एक का एक गार्डियन, हर एक के कम से कम दो गार्डियन एंजल्स होते हैं। आर्क एंजल्स होते हैं, जानवरों के एंजल्स होते हैं, पेड़ों के एंजल्स गार्डियंस होते हैं। परिषद जिसे आप कहेंगे नौ की एकता, Council of nine, या एकता के साथ टेलीपैथिक संपर्क के माध्यम से संचालित होती है। विकृतियों को सामंजस्यपूर्ण ढंग से मिश्रित किया जाता है ताकि एक का कानून आसानी से लागू हो। जब विचार की आवश्यकता मौजूद होती है तो परिषद इस आवश्यकता के विरूपण जटिल को बर, बरकरार रखती है, इसे वर्णित अनुसार संतुलित करती है आ, और फिर वो जो उचित कार्रवाई मानती है उसकी सिफारिश करती है।
मतलब उस वो हमें बताती है कि जो उनको उचित लगता है वो उस हिसाब से बताते हैं कि क्या करना चाहिए इस पर्टिकुलर मामले में। जैसे कि यूक्रेन में युद्ध छिड़ गया, इजराइल में छिड़ गया, तो वो वहां पर डिस्कस हुआ होगा कि क्या करना है और क्या नहीं करना है। जैसे कल फेसबुक और इंस्टाग्राम बंद हो गए थे, पता नहीं किसने क्या किया था। इसमें शामिल है एक सामाजिक स्मृति परिसरों परिसरों को परिसंघ में स्वीकार करने का कर्तव्य। दो, उन लोगों को सहायता प्रदान करना जो अनिश्चित है कि कॉल कानून या और उन लोगों को सहायता प्रदान करना जो अनिश्चित है कि मतलब के एक तो ये कि सोशल मेमोरी कॉम्प्लेक्स को कॉन्फेडरेशन में जोड़ना कि ये जो ग्रुप है ये अब कॉन्फेडरेशन का हिस्सा बनेगा। तो जाहिर बात है कि धरती के लोग तो नहीं होंगे, इतनी बुद्धि तो अब अभी उनमें आई नहीं है, लेकिन धरती से गए हुए बुद्ध, जीसस, कबीर, साईं, इस तरह के हो सकता है कि कोई हो, लेकिन वहां पर एक इंसान को नहीं जोड़ा जाता। वहां पर पूरी की पूरी सभ्यता एक ग्रह पर रहने वाली जो एक तरह का ग्रेड बना चुकी है, आ, उनको जोड़ा जाता है। और दूसरा, आ, जो लोग जैसे एक सभ्यता है उनको नहीं पता कि ये मसला खड़ा हुआ है धरती पे, तो अब धरती हो सकती है, कोई और ग्रह हो सकता है तीसरी घनत्वता का, जहां पर कोई और तरह की परेशानी आ गई हो। सिर्फ पूरे ब्रह्मांड में एक धरती ही है जहां युद्ध होता है और कहीं नहीं होता मेरे हिसाब से। तो आ, वो जब वो आ, असमंजस में पड़ जाते हैं कि अब इनकी मदद कैसे करें, तो उनको बताना, उनको सलाह देना कि आ, हमें ये पुकार आई है, किसी ने हमें पुकारा है मदद के लिए, तो अब क्या करें, इनकी मदद कैसे करें, और कितने लोग बुला रहे हैं, कितने लोग, उनका लॉ ऑफ स्क्वायर क्या है, आ, कितना नंबर है, और कितने उल्टा बुला रहे हैं कि एक तरफ ये मदद के लिए बुला रहे हैं, दूसरी तरफ उन्होंने शैतानों को मदद के लिए बुला लिया, तो वो गलत आ, उल्टी प्रार्थना कर रहे हैं या उल्टे मंत्र बोल रहे हैं या उल्टा कुछ ऐसा कर रहे हैं, तो उसको कैलकुलेट करना कि क्या करना चाहिए। और तीसरा वो कहता है कि परिषद में आंतरिक प्रश्न निर्धारित किए जाते हैं। ये परिषद के प्रमुख कर्तव्य हैं। यदि कोई संदेह हो तो वे उन 24 लोगों से संपर्क करने में सक्षम होते हैं जो परिषद को सर्वसम्मानित, सर्वसम्मति से निर्णय सोच पेश करते हैं। परिषद तब किसी भी प्रश्न पर पुनर्विचार कर सकती है। मतलब कि अगर आपने ओनली प्लैनेट ऑफ चॉइस जो मैंने की थी, अब तक जितनी की है, पूरी नहीं की, अभी करूंगी। लिविंग द लॉ ऑफ वन तो अब खत्म हो गई, उसका एक लास्ट चैप्टर था लेकिन वो मैं नहीं करने वाली क्योंकि वो कामुकता और पतन के ऊपर है, तो I am going to avoid that. तो uh, आगे तो मैं नहीं जाने वाली हूँ, वो तो खत्म हो गई एक तरह से। और ओनली प्लैनेट ऑफ चॉइस जो मैं कर रही थी, जितना किया है, अब ओनली प्लैनेट ऑफ चॉइस भी जो थी वो Council of nine का दूसरा भाग है। शुरुआत हमें Council of nine से करनी चाहिए थी, हमने सोचा यही वो किताब है, बाद में वो किताब मिली जो अभी तक शुरू नहीं की है। आ, पा का इंतजार था पर उनका तो मूड नहीं है करने का, तो मैंने ओनली प्लैनेट ऑफ चॉइस इसलिए रोकी है कि मैं Council of nine शुरू करना चाहती हूँ, क्योंकि Council of nine के बारे में रा ने बताया है कि ये किताब लिखी गई थी और इसके अंदर आपको बहुत जानकारी मिलेगी। अब यहां पर रा जो काउंसिल की बात कर रहे हैं, इसी काउंसिल को चैनल किया था उस किताब में, तो लेकिन उसके अंदर थोड़ी विकृति है, थोड़ा यहाँ के लोगों ने उसमें कुछ हेर फेर किया है, आ, इसलिए जब भी वो पढ़ना या सुनना तो अपना दिमाग इस्तेमाल करना कि आ, रा ने कैसे बताया है कि दूसरों की सेवा पे कार्यरत जो लोग होते हैं उनकी सोच कैसे होती है। खैर, तो यहां पर जब वो काउंसिल की बात कर रहा है तो वो कह रहा है कि काउंसिल का ये काम है कि उनके अंदर आपस में जो उन लोगों को सलाह मशवरा करना है वो उनका काम होता है और ये उनका फर्ज होता है, ड्यूटी होती है। और अगर उनको कहीं कुछ शक शुबा हो या कोई परेशानी हो फैसला लेने में, तो वो जो 24 सभ्यताएं हैं जिसके बारे में ओनली प्लैनेट ऑफ चॉइस में बताया गया है, इसलिए मैंने उस बारे में जिक्र किया, तो वो जो 24 सभ्यताएं हैं उनसे हम आ, सलाह मशवरा करते हैं कि वो क्या सोचते हैं इसके बारे में, और तब जाके काउंसिल फैसला लेती है। तो Council of nine शुरू करनी पड़ेगी। ओके, तो ये था 7.9, और ये वाले सवाल थोड़े लंबे लंबे हैं तो मैं वीडियोस बनाऊंगी। तो फिलहाल गुड बाय।